नमस्कार, मैं निधि, आप देख रहे हैं The Fullvolume. आज Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने पटना में 350 Ambulance और 50 CNG बसों को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया है। बता दें कि ये सारे Ambulance मुख्यमंत्री ग्राम परिवहन योजना के अनुदान के तहत खरीदी गई है। परिवहन सचिव संजय अग्रवाल ने बताया कि शुरुआती दौर में 20 डीजल बसों को CNG में कन्वर्ट किया गया था, लेकिन अब 50 नई CNG बसों का परिचालन होने जा रहा है। पटना में मार्च 2022 तक डीजल से चलने वाली सभी सरकारी सिटी बसों को CNG में कन्वर्ट कर दिया जाएगा। अगर इन CNG बसों के बारे में बात करें तो इन CNG बसों को काफ़ी सारी सुविधाओं से लैस किया गया है। इसमें जीपीएस, सीसीटीवी कैमरे, पैनिक बटन जैसी सुविधाओं से इसे लैस किया गया है। ड्राइवर सहित बस में कुल 32 सीटें हैं। तीन सीसीटीवी कैमरे लगाए गए हैं। साथ ही पब्लिक अनाउंसमेंट सिस्टम भी लगाया गया है। महिला, ट्रांसजेंडर और दिव्यांगजनों के लिए सुरक्षित सीटें हैं। सभी बसें जीपीएस युक्त है, जिससे बसों का वास्तविक स्थान पता किया जा सके। यात्रियों को मार्ग की जानकारी उपलब्ध कराने के लिए बसों के बाहर तीन डिस्प्ले बोर्ड एवं अंदर एक डिस्प्ले बोर्ड उपलब्ध कराई गई है। साथ ही बसों के अंदर यात्रियों के लिए मोबाइल चार्जिंग की भी सुविधा उपलब्ध कराई गई है। परिवहन सचिव ने बताया कि सड़क दुर्घटना में घायल पीड़ितों को समय पर अस्पताल भेजा जा सके एवं अन्य आपातकालीन चिकित्सा सुविधा हेतु ग्रामीण क्षेत्र के लोगों को उपचार के लिए स्वास्थ्य केंद्रों तक पहुंचाया जा सके, इसके लिए मुख्यमंत्री ग्राम परिवहन योजना के तहत Ambulance सेवा का शुभारंभ किया गया है। 350 Ambulance मुख्यमंत्री ग्राम परिवहन योजना के तहत खरीदी गई है। इसके लिए पूरे राज्य में 3500 आवेदन मिले हैं, जिसमें से नौ सौ चौवन लाभुकों का चयन अनुमंडल स्तरीय समिति द्वारा किया गया है। फिलहाल अभी 350 Ambulance उपलब्ध कराई गई है, लेकिन अगस्त आते आते इसे 500 से ज़्यादा की उम्मीद की जा रही है और वहीं दिसंबर आते आते इसे 1000 तक की खरीदी जाने की उम्मीद की जा रही है। कोविड की दूसरी लहर के दौरान निजी क्षेत्रों में Ambulance की कमी को देखते हुए मुख्यमंत्री द्वारा मुख्यमंत्री ग्राम परिवहन योजना के तहत Ambulance योजना को समाहित कर प्रत्येक प्रखंड में दो दो लाभुकों को दो लाख रुपए की सब्सिडी देते हुए पूरे Bihar में 1000 Ambulance उपलब्ध कराने का निर्णय लिया गया है। मुख्यमंत्री द्वारा रवाना किए गए इन बसों में से 10 CNG बसें गांधी मैदान से दानापुर बस स्टैंड के बीच चलेगी, 14 बसें गांधी मैदान से दानापुर रेलवे स्टेशन के बीच, 17 बसें गांधी मैदान से बिहटा आईआईटी के बीच, 7 गांधी मैदान से पटना साहिब स्टेशन के बीच और वहीं 2 गांधी मैदान से दानापुर हांडी साहिब गुरुद्वारा के बीच चलेगी। इस वीडियो में यहीं तक। अन्य खबरों के लिए देखते रहें The Fullvolume. धन्यवाद।